तो देखिए आज है पच्चीस जून और आज से ठीक इकतीस साल पहले बॉलीवुड में दीवाना फिल्म के जरिए एक ऐसे इंसान की डेब्यू हुआ था जिसका किसी ने सोचा भी नहीं था कि आने वाले दिनों में ये बॉलीवुड पे राज करेगा, और ऐसा भी नहीं कि सिर्फ कुछ समय के लिए, आने वाले लगभग पूरे टाइम के लिए बॉलीवुड पे राज करेगा, बॉलीवुड का बादशाह बन जाएगा। हम बात करें Shahrukh Khan की। दीवाना फिल्म के जरिए देखिए आज से इकतीस साल पहले Shahrukh Khan ने डेब्यू किया था ऋषि कपूर के साथ, और आपको याद हो तो फिल्म फेयर का बेस्ट डेब्यू अवार्ड मेल का भी उन्हें मिला था। ज़बरदस्त तरीके की देखिए उनकी परफॉर्मेंस थी, एक तरीके से आप बोल सकते हैं भले ही वो फिल्म ऋषि कपूर की थी उस टाइम पे, सेकंड लीड थे Shahrukh Khan, लेकिन पूरी तरीके से Shahrukh Khan ने आग लगा दी थी उस फिल्म के जरिए, छा गए थे। और मतलब देखिए फिर उसके बाद तो क्या हुआ, इतिहास है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। और मतलब अभी तक भी Shahrukh Khan रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। इकतीस साल हो चुके हैं, बादशाह बन चुके हैं Shahrukh Khan, बॉलीवुड के ग्लोबल स्टार बन चुके हैं, रिकॉर्ड्स की बारिश कर चुके हैं, मतलब ऐसे ऐसे रिकॉर्ड्स बना चुके हैं जो आने वाले टाइम में कोई तोड़ भी नहीं सकता। इस तरीके के कई सारे रिकॉर्ड्स बना चुके हैं और किसी ने उस वक्त सोचा भी नहीं था जब फिल्म दीवाना आई थी, जब किसी ने सोचा भी नहीं था कि ये Shahrukh Khan मतलब आने वाले टाइम में इतने बड़े स्टार बनेंगे या इतने लोगों के लिए मोटिवेशन बनेंगे, इंस्पिरेशन बनेंगे करोड़ों लोगों की। क्योंकि आप देखेंगे तो कई सारे एक्टर्स जो अभी छोटे छोटे एक्टर्स हैं जो ट्राई कर रहे हैं बॉलीवुड में एंट्री लेने का, या मतलब आप लोगों की पर्सनल लाइफ पे भी जाएंगे जो कई सारे लोग अपनी लाइफ को लेकर अपसेट हैं, जो जिनको लगता है कि वो कुछ नहीं कर सकते, वो कहीं ना कहीं Shahrukh Khan को देखकर ही काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होते हैं। वो जब भी वो अपसेट होते हैं वो Shahrukh Khan के मोटिवेशनल आप कई सारे कोट्स देख लेंगे तो आपको वैसे ही मोटिवेशन मिल जाएगा, आपको इंस्पिरेशन मिलेगी। और आप देखेंगे कई सारे जो और भी लोग हैं जिन्हें हम देखते हैं कि काफ़ी छोटी जगह से निकल कर आए और काफ़ी अच्छा उन्होंने नाम बनाया, उन लोगों को आप देखेंगे तो Shahrukh Khan के निन्यानवे परसेंट उनमें से आपको Shahrukh Khan के फ़ैन ही मिलेंगे। क्यों? क्योंकि उन्हीं को देख के उन लोगों में हिम्मत थी और वो हार नहीं मानी उन लोगों ने और लगे रहे और आज वो उस मुकाम पर हैं। तो Shahrukh Khan करोड़ों लोगों की इंस्पिरेशन है। आज इकतीस साल Shahrukh Khan साहब को हो चुके हैं बॉलीवुड में। उन्होंने इकतीस साल पहले दीवाना फिल्म के जरिए बॉलीवुड में कदम रखा था और फिर तो रेस्ट is history है। ज़बरदस्त तरीके के रिकॉर्ड्स पर रिकॉर्ड्स बनाए, अभी भी रिकॉर्ड्स की देखिए बारिश कर रहे हैं। pathan आई थी, pathan ने रिकॉर्ड्स बनाए, jawan आनी, jawan रिकॉर्ड्स बनाएगी, डंकी आएगी, डंकी रिकॉर्ड्स बना। तो मतलब रिकॉर्ड्स तो देखिए रुकना है ही नहीं जब तक Shahrukh Khan है, रिकॉर्ड्स हैं। Shahrukh Khan का दूसरा नाम रिकॉर्ड है और जो कभी खत्म होने नहीं वाला है। खतरनाक तरीके के रिकॉर्ड्स बनाए Shahrukh Khan ने और आने वाले सालों में भी बनाते रहेंगे। Shahrukh Khan इकलौते ऐसे किंग है देखिए, मतलब करोड़ों लोग चाहने वाले हैं। आप देखिए मतलब ऐसा कोई दिन नहीं जाता, ऐसा कोई वक्त नहीं है जब आप मन्नत के पास से जाओगे और आपको वहाँ कोई दिखेगा नहीं। कई लोग बेवजह की हिट फैलाते हैं कि वो तो ऐसी भीड़ खरीद के आ, लोग लाते हैं, ईद के मौके पर वो भीड़ खरीदी हुई रहती, लेकिन आप कभी भी जाओ मन्नत के बाहर, मतलब गाड़ी अपने आप स्लो हो जाती है लोगों की। कोई कितना भी बड़ा आदमी हो ऑटोमेटिक उसकी गाड़ी स्लो हो जाती है। क्यों? क्योंकि सिर्फ Shahrukh Khan की एक झलक दिख सके, ऐसा नज़ारा रहता है Shahrukh Khan का। इकतीस साल आज कंप्लीट हो चुके हैं Shahrukh Khan को और आने वाले सालों में भी धमाल मचाएंगे Shahrukh Khan.